कनॉट प्लेस के हनुमान मंदिर पे तीखी चटपटी aalu ki sabji और कचौड़ी कभी आपने खाई है? तो खाने में बहुत ही स्वादिष्ट होती है और इसे बनाना बहुत ही आसान है। तो मैंने भी आज कचौड़ी की सब्ज़ी बनाई है बिल्कुल आसान तरीके से। तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं। तो मैंने लिया है यहाँ पे एक पतीला और पतीला में डालेंगे ऑयल। उसके बाद मैंने यहाँ पे जीरा, सौंफ और साबुत धनिया डाला है। तो साबुत धनिया को कूट लिया है, उससे टेस्ट बहुत अच्छा आएगा। उसके बाद मैंने तेज पत्ता और हींग डाला है। साथ ही मैंने यहाँ पे टमाटर का पेस्ट डाला है। तो इसमें हींग थोड़ा ज़्यादा पड़ता है तो हींग अच्छे से डालें और टमाटर भी अच्छी तरीके से डालेंगे। उसके बाद मसाले ऐड करेंगे। तो यहाँ पे डालेंगे पहले धनिया पाउडर, उसके बाद हम डालेंगे हल्दी पाउडर। बहुत ही सिंपल, बहुत ही आसान है ये रेसिपी। उसके बाद हम इसमें लाल मिर्च पाउडर डालेंगे। तो लाल मिर्च पाउडर ज़रूर डालिएगा अच्छे से। उसके बाद हम इसमें अमचूर पाउडर डालेंगे, साथ ही हम डाल देंगे कसूरी मेथी। इससे फ्लेवर बहुत ही अच्छा आता है। बस हमें अच्छे से मसाला को भून लेना है। बहुत ही सिंपल, बहुत ही आसान तरीका है। उसके बाद ढेर सारा गरम मसाला इसमें ऐड कर देना है, क्योंकि असली जो स्वाद होता है ना हींग और गरम मसाला का ही होता है। थोड़ा सा मसाले जो होते हैं ना उनके तीखे होते हैं, पर मैं उतना ज़्यादा तीखे नहीं करने वाली हूँ। तो उसके बाद ना हम इसमें आलू डाल देंगे उबला हुआ और मैश किया हुआ। उसके बाद नमक ऐड कर देंगे और नमक डालने के बाद ना इसको हम एक मिनट के लिए अच्छे से भून लेंगे। इससे बहुत ही ज़बरदस्त इसका स्वाद आएगा। तो इसको भूनने के बाद ना हम इसमें पानी ऐड करेंगे। तो पानी जो है ना आप अपने अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा कर सकते हैं और तीखापन भी इसको अपने अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा रख सकते हैं। तो मैंने ढेर सारा इसमें पानी डाला है क्योंकि हमारे यहाँ पे सभी को तरी वाला ज़्यादा पसंद आता है। इसको पानी डालने के बाद 15 से 20 मिनट के लिए ऐसी अच्छे से कुक होने देना है। सब्ज़ी अच्छे से कुक हो जाए उसके बाद इसमें डाल दे धनिया पत्ता और धनिया पत्ता डालने के बाद पाँच मिनट के लिए हमें और थोड़ा सा कुक होने देना है। बस हमारी aalu ki sabji रेडी हो चुकी है और आप इसे गर्मा गर्म पूरी के साथ या कचौड़ी के साथ एंजॉय कर सकते हैं। वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा, कमेंट करके बताइएगा आपको ये आलू की कचौड़ी की सब्ज़ी कैसी लगी है।